हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi में। आज की वीडियो में मैंने सारे क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड लिए हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Ravi study IQ GK से मिल जाएगा। बढ़ते हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत ने पहली बार किस देश के साथ real time payment system linkage सुविधा शुरू की है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सिंगापुर। दोस्तों, भारत और सिंगापुर मिलकर एक नई सुविधा की शुरुआत की है जिसका नाम है real time payment system linkage सुविधा। दोस्तों ध्यान में रखिए, इस पहल में भारत के यूपीआई और सिंगापुर के पे नाउ के बीच क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी शुरू की जाएगी और इस सुविधा के माध्यम से भारतीय उपयोगकर्ता एक दिन में अधिकतम साठ हजार रुपये, जो कि तकरीबन एक हज़ार सिंगापुर डॉलर के बराबर होता है, तत्काल भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पर्यावरण को होने वाले नुकसान को कम करने के लिए भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा कहाँ बनाया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड में। दोस्तों उत्तराखंड एक पहला ऐसा राज्य होगा जहां पर इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा बनाया जाएगा ताकि पर्यावरण को होने वाले नुकसान को कम किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बैंक दर के आधार पर सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। दोस्तों केरल एक ऐसा पहला राज्य बना है जिसने सोने की एक समान कीमत को लागू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेक्सी किस कंपनी ने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वेलोसिटी। वेलोसिटी वो कंपनी है जिसने लेक्सी को लॉन्च किया है। और ये भी ध्यान में रखिए, चैटबॉट क्या होता है? ये एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो यूज़र के सवालों को समझने और उसका जवाब देने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, जिसे एनएलपी कहा जाता है, का उपयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस बैंक ने भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर है option A City Union Bank. दोस्तों सिटी यूनियन बैंक भारत का एक ऐसा पहला बैंक है जिसने वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप को लॉन्च किया है।
ये ऐप क्या करेगा? ये ऐप ग्राहकों को बैंक के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन करते समय आवाज़ आधारित पहचान का उपयोग करने की अनुमति देता है। अगले सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। कृषि ड्रोन के लिए एग्री ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली भारत की पहली ड्रोन कंपनी कौन सी बनी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी गरुड़ एरोस्पेस। दोस्तों, गरुड़ एरोस्पेस भारत की ऐसी पहली ड्रोन कंपनी है जिसको एग्री ड्रोन सब्सिडी प्राप्त हुई है। और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि ये सब्सिडी कृषि ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा देने के भारत सरकार के प्रयासों का हिस्सा है। पुणे में आयोजित एक कार्यक्रम में एग्री ड्रोन सब्सिडी के तहत आठ किसानों को गरुड़ किसान ड्रोन दिए गए हैं। बढ़ते हम अपने अगले सवाल की तरफ। भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रैपिडेक्स। दोस्तों, जो सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा था, अब इसका नाम हो चुका है रैपिडेक्स। याद रखिए दोस्तों, ये नाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रीय परिवहन निगम एनसीआरटीसी ने दिया है। यह सर्विस क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम आरआरटीएस कॉरिडोर पर चलेगी। इस कॉरिडोर में दिल्ली से मेरठ, पानीपत और अलवर तक सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। दोस्तों, दिल्ली में भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र बनाया जाएगा। ध्यान में रखिए दोस्तों कि ये केंद्र दिल्ली में विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन पर स्थित होगा और सार्वजनिक निजी भागीदारी ट्रिपल पी मॉडल पर बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पर्यावरण संरक्षण के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने भारत की पहली समुद्री स्थानिक योजना एमएसपी की रूपरेखा शुरू की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पुदुचेरी। दोस्तों, पुदुचेरी जो है वो एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसने समुद्री स्थानिक योजना एमएसपी की रूपरेखा शुरू की है। याद रखिए दोस्तों, इस योजना का उद्देश्य क्या है? समुद्री संसाधनों के सतत प्रबंधन और तटीय पर्यावरण संरक्षण के साथ साथ विकास को संतुलित करना। इस योजना को भारत और नॉर्वे मिलकर लागू करेंगे। इसे इंडो नॉर्वे ओशन इनिशिएटिव के तहत लागू किया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन बनी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी शालिजा धामी। दोस्तों ध्यान में रखिए, शालिजा धामी जो है वो पश्चिमी क्षेत्र में मिसाइल स्क्वाड्रन की कमान संभालेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरित बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला शहरी निकाय कौन बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इंदौर। दोस्तों इंदौर ऐसा पहला शहरी निकाय बना है जिसने हरित बॉन्ड को जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत में सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन कहाँ बनाया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पुणे, महाराष्ट्र में। पुणे में भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा। दोस्तों ये भी याद रखना है आपको कि भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन पुणे के सिविल कोर्ट में बनाया जाएगा। बढ़ते हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल ड्रोन किस कंपनी ने लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर है option B Garud aerospace. Garud aerospace एक ड्रोन कंपनी है जिसने भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल ड्रोन लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहाँ स्थापित करेगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पुणे, महाराष्ट्र। अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना की शुरुआत पुणे में की जाएगी। याद रखिए दोस्तों, पुणे नगर निगम द ग्रीन ब्रिलियंस टीजीबीएल के साथ कचरे का उपयोग करेगा और इसे उपयोग करने योग्य ग्रीन हाइड्रोजन में परिवर्तित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहां पर स्थापित किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी शिलोंग, जो कि मेघालय में स्थित है। दोस्तों शिलोंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा और ये किस लिए है? ऑनलाइन गेमिंग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ बनाया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी लद्दाख में। दोस्तों लद्दाख में भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनटीपीसी ने भारत का पहला वातानुकूलित कंडेंसर सुपर क्रिटिकल प्लांट कहाँ चालू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तरी करणपुरा, जो कि झारखंड में स्थित है। दोस्तों ये प्लांट किसने स्थापित किया है? एनटीपीसी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। इससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एनटीपीसी के बारे में। एनटीपीसी का फुल फॉर्म है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना हुई है 1975 में। 2010 में यह महारत्न कंपनी बन गई है और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष हैं गुरदीप सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला H2ICE तकनीक से चलने वाला हाइड्रोजन ट्रक किस कंपनी ने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी रिलायंस इंडस्ट्रीज ने। दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने लॉन्च किया है देश में चलने वाला पहला हाइड्रोजन ट्रक, जो कि कौन सी तकनीक से चलेगा? H2ICE। ध्यान में रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाथियों के अप्राकृतिक मौतों के कारणों की जांच करने के लिए किस राज्य ने भारत में पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए तमिलनाडु। दोस्तों, तमिलनाडु एक ऐसा पहला राज्य बना है जिसने elephant death audit framework launch किया है। क्यों? ताकि ये जाना जा सके कि हाथियों के अप्राकृतिक मौत का कारण क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल निर्माण फैक्ट्री कहाँ स्थापित की जाएगी? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। दोस्तों, उत्तराखंड में सौर पैनल निर्माण फैक्ट्री स्थापित की जाएगी और ये हरित ऊर्जा पर आधारित है। साथ ही साथ आप ये भी ध्यान में रखिए, ये सौर पैनल निर्माण factory Alluminous power technologies company द्वारा बनाई जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोगरी भाषा में भारतीय संविधान के पहले संस्करण का विमोचन किसने किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए किरण रिजिजू, जो कि कानूनी मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी राजस्थान। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान ऐसा पहला राज्य है भारत का जिसने स्वास्थ्य का अधिकार राइट टू हेल्थ विधेयक लाया है। याद रखिए, इसमें स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक राजस्थान के निवासियों को, केवल राजस्थान के निवासियों को निजी प्रतिष्ठानों सहित अस्पतालों, क्लिनिकों और प्रयोगशालाओं में मुफ्त इलाज का अधिकार प्रदान करेगा। इसे कहा जाता है right to health. Next question की ओर बढ़ते हैं हम। 100% रेल विद्युतीकरण पूरा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी हरियाणा। दोस्तों, हरियाणा ऐसा पहला राज्य बना है जिसने 100% रेल विद्युतीकरण को पूरा किया है।
ध्यान में रखिए दोस्तों, हरियाणा का मौजूदा ब्रॉडगेज नेटवर्क 1701 रूट किलोमीटर है, जो अब 100 प्रतिशत विद्युतीकृत है, जिसके परिणाम स्वरूप आयातित कच्चे तेल पर निर्भरता कम होगी और विदेशी मुद्रा की बचत होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली जल मेट्रो परियोजना का अनावरण कहाँ किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कोच्चि। कोच्चि कहाँ पर है? केरल में। तो दोस्तों, केरल के कोच्चि में जल मेट्रो परियोजना की शुरुआत की गई है और ये किसने किया है? भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने। ध्यान में रखिए, यह मेट्रो परियोजना कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा निर्मित आठ इलेक्ट्रिक हाइब्रिड नौकाओं से शुरू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दीपिका मिश्रा। दोस्तों, दीपिका मिश्रा पहली भारतीय महिला अधिकारी है जो भारतीय वायुसेना से है और जिन्हें वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ध्यान में रखिए, राजस्थान के दीपिका को मध्य प्रदेश में बाढ़ राहत अभियान के दौरान प्रदर्शित असाधारण साहस के कार्य के लिए वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी विभागों में 2030 तक 100 प्रतिशत इलेक्ट्रिक वाहनों ईवीएस को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। दोस्तों, उत्तर प्रदेश ऐसा पहला राज्य है जो सरकारी विभागों में 2030 तक 100 प्रतिशत इलेक्ट्रिक वाहन को शामिल कर देगा। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान में रखना है, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने पर्यावरण को बचाने और इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को अपनाने के लिए इस पहल की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गर्मियों में पानी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। देखिए दोस्तों, आपको पता ही होगा कि पूरे भारत में अधिकतम स्थानों पर गर्मियों के समय में पानी की कमी की समस्या बहुत बढ़ जाती है। तो केरल ऐसा पहला राज्य है जिसने जल बजट की शुरुआत की है। और आप ये ध्यान में रखिए, ये जल बजट केरल राज्य को जल संसाधन की मांग और आपूर्ति का पता लगाने और उसके अनुसार विभाजित करने में मदद करेगा। दोस्तों ध्यान में रखिए, हमारी eBook की वेबसाइट लॉन्च हो गई है, इसे आप नोट कर लें। यहाँ पर आपको हमारे 2022-23 से रिलेटेड Current Affairs की बुक और सभी सब्जेक्ट की पेड पीडीएफ मिल जाएगी। अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जोगीघोपा असम में। जोगीघोपा असम में अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जा रहा है। दोस्तों ध्यान में रखिए, छह सौ तिरानवे दशमलव नौ सात करोड़ रुपए की लागत से बनाया जा रहा ये जल ये पार्क जल मार्ग, सड़क, रेल और वायु से सीधा संपर्क प्रदान करेगा। इस परियोजना का उद्देश्य भूटान और बांग्लादेश जैसे पड़ोसी पड़ोसी देशों सहित भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में परिवहन नेटवर्क को पुनर्जीवित करना है। अच्छा दोस्तों, ये लॉजिस्टिक पार्क क्या होता है? लॉजिस्टिक पार्क खाद्य वस्तुओं को स्टोर करने का एक एडवांस सिस्टम है। इन पार्कों में कोल्ड स्टोरेज और दूसरी सुविधाएं होती है जिसकी मदद से देश भर से लाए गए माल को स्टोर किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहाँ खुलेगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बेंगलुरु। दोस्तों बेंगलुरु में खुलेगा भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर। इसका निर्माण लॉर्सन एंड टुब्रो द्वारा किया जा रहा है, जो वर्तमान में भारत में निर्माण के लिए थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का उपयोग करने वाली एकमात्र कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली पानी के नीचे सड़क सुरंग किस शहर में बनाई जाएगी? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मुंबई। दोस्तों में मुंबई में बनाया जाएगा भारत की पहली पानी के नीचे सड़क सुरंग। 2023 तक मुंबई में भारत की पहली पानी के नीचे सुरंग होगी। ये सुरंग गिरगांव के पास शुरू होती है, जो अरब सागर, मीरगांव, चौपाटी, मालाबार हिल के नीचे उत्तर की ओर बढ़ती है। यह ब्रीच कैंडी के प्रियदर्शनी पार्क पर समाप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली हरित विमानन ईंधन उत्पादन इकाई कहाँ स्थापित की जाएगी? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पानीपत हरियाणा में। दोस्तों याद रखिए, पानीपत हरियाणा में भारत की पहली हरित विमानन ईंधन का स्थापना किया जाएगा। ये जो यूनिट है वो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड और अमेरिका की clean energy technology company LanzaJet के साथ मिलकर लगने वाली है। इस इकाई में आईओसीएल की 50% हिस्सेदारी होगी, जबकि लांजाजेट की 25% हिस्सेदारी होगी। बाकी 25% हिस्सेदारी एयरलाइन कंपनियों के एक समूह को दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल ट्रायल किस शहर में किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कोलकाता। दोस्तों कोलकाता में अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल ट्रायल किया गया है।
इस ट्रायल के दौरान मेट्रो रेल को हुगली नदी के नीचे 520 मीटर की टनल से संचालित किया गया है। इस ट्रेन के शुरू होने के साथ ही हावड़ा मेट्रो स्टेशन भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक नाव सूर्यांशु किस राज्य में लॉन्च हुई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। दोस्तों, केरल में लॉन्च हुई है भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक नाव। ये पर्यटक नाव Kerala state inland navigation corporation K S I N C ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी गुरुग्राम में। दोस्तों, गुरुग्राम में शुरू किया गया है राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र। इस उत्कृष्टता केंद्र को स्थापित करने का उद्देश्य क्या है? पोत परिवहन के क्षेत्र में कार्बन इमिशन को कम करना और इसे कार्बन न्यूट्रल बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली बार किस खिलाड़ी के नाम पर किसी hockey stadium Raebareli hockey stadium का नाम रखा जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रानी रामपाल। दोस्तों, रानी रामपाल एक खिलाड़ी है और देश में ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी स्टेडियम का नाम किसी खिलाड़ी के नाम पर रखा जा रहा है। रानी रामपाल यह उपलब्ध पाने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। रायबरेली ने हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर रानीज गर्ल्स हॉकी टर्फ कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तटीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत का पहला मरीना कहाँ बनाया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बिंदु। ये कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। दोस्तों, बात ये आती है कि इसका उद्देश्य क्या है, तो ध्यान में रखिए इस परियोजना का उद्देश्य है कर्नाटक राज्य में तटीय क्षेत्रों में पर्यटन को बढ़ावा देना। मरीना क्या होता है? मरीना शब्द का मतलब क्या है? इन्हें समुद्री पर्यटन से संबंधित विशेषताओं के रूप में जाना जाता है। ये छोटी नावों और नाकाओं आदि के जरिए आनंद के लिए विशेष रूप से डिजाइन की गई जगह या बंदरगाह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले गांव के नाम से किस गांव को जाना जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए माड़ा। माड़ा कहाँ है? उत्तराखंड में। दोस्तों, माड़ा एक ऐसा गांव है जिसको भारत के पहले गांव के नाम से जाना जाएगा। और साथ ही साथ ये भी ध्यान में रखिए, सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने उत्तराखंड के चमोली जिले में भारत चीन सीमा पर बसे सीमांत गांव माड़ा के प्रवेश द्वार पर भारत का प्रथम गांव होने का साइन बोर्ड लगा दिया है, जिससे कि अब माड़ा देश की आखिरी नहीं बल्कि प्रथम गांव के रूप में अब ये जाना जाएगा। तो अब भारत का प्रथम गांव कौन होगा? माड़ा। और ये कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। दोस्तों, केरल में स्थापित किया जाएगा भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क। ये पार्क किस लिए बना है ये भी देखते हैं हम। ये park artificial intelligence, robotics, electronics, smart hardware, टिकाऊ और स्मार्ट सामग्री के डोमेन से उद्योग और व्यापार इकाइयों के साथ साथ प्रौद्योगिकी स्टार्टअप की सुविधा भी प्रदान करेगा और इसलिए इसे बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने भारत में पहली बार लिथियम के भंडार की खोज कहाँ की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी रियासी। और ये रियासी कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर भारत की पहली लिथियम के भंडार की खोज की है और ये खोज किसने की है? भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, जिसको हम जीएसआई कहते हैं शॉर्ट में, उन्होंने की है। कुछ और पॉइंट्स आपको ध्यान में रखे हैं। जम्मू कश्मीर में मिला यह लिथियम भंडार अनुमानित रूप से 5.9 मिलियन टन है। लिथियम क्या होता है? लिथियम एक ऐसा नॉन फेरस मेटल है जिसका उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक व्हीकल समेत अन्य चार्जेबल बैटरी बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दृष्टिबाधित लोगों के लिए दृष्टिहीनता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान। दोस्तों, राजस्थान भारत का एक पहला ऐसा राज्य बना है जिसने दृष्टिहीनता नियंत्रण पॉलिसी को लागू किया है और ये किन के लिए है? दृष्टिबाधित लोगों के लिए। कुछ और बातें ध्यान में रखिए। अंधता नियंत्रण पॉलिसी का उद्देश्य राजस्थान में तीन लाख से अधिक दृष्टिबाधित लोगों की जिंदगी को रोशन करना है। अगले सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कोल्लम। कोल्लम कहाँ है? केरल में। और केरल एक ऐसा राज्य है जहाँ पर साक्षरता सबसे अधिक है। तो कोल्लम पहला ऐसा जिला बना है जिसे संविधान साक्षर होने का खिताब प्राप्त हुआ है। ये भी ध्यान में रखिए दोस्तों, संविधान साक्षर का मतलब है लोगों को संविधान के बारे में साक्षर किया जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी पट्टीपुलम, तमिलनाडु। दोस्तों, इस रॉकेट का उपयोग क्या है? तो ये ध्यान में रखिए, इस रॉकेट का उपयोग मौसम, वायुमंडलीय स्थितियों और विकिरणों में अनुसंधान के लिए किया जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले बनाने के लिए भारत का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र कहाँ खुलेगा? सही आंसर है ऑप्शन बी धोलेरा। धोलेरा कहाँ पर है? गुजरात में। तो दोस्तों, भारत में पहली बार खुल रहा है सेमीकंडक्टर संयंत्र और ये कहाँ खुल रहा है? धोलेरा में। और ये क्या बनाएगा? सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले। इंपॉर्टेंट पॉइंट, यह संयंत्र वेदांता समूह और सेमीकंडक्टर सेक्टर की बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फॉक्सकॉन द्वारा स्थापित किया जा रहा है। ये ध्यान में रखिए, ये फॉक्सकॉन द्वारा स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वायनाड। वायनाड कहाँ का जिला है? केरल राज्य का। ये पहला ऐसा जिला बना है पूरे भारत देश में जो आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करता है। कुछ और बातें ध्यान में रखिए दोस्तों, केरल का वायनाड जिला सभी आदिवासियों को आधार कार्ड, राशन कार्ड, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, चुनाव पहचान पत्र, बैंक खाते, स्वास्थ्य बीमा जैसे बुनियादी दस्तावेज और सुविधाएँ प्रदान करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। अगले सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। दिव्यांगों के लिए एक अलग विभाग स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। दोस्तों, अब महाराष्ट्र राज्य में दिव्यांगों के लिए एक अलग विभाग बनाया गया है। ये विभाग राज्य में शारीरिक और मानसिक रूप से अक्षम लोगों की शैक्षिक, व्यावसायिक दोनों तरह से सेवा करने के लिए स्थापित किया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। हिंदी भाषा में मेडिकल और इंजीनियरिंग कोर्स शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। दोस्तों, मध्य प्रदेश भारत का एक ऐसा पहला राज्य है जहां पर मेडिकल और इंजीनियरिंग की जो पढ़ाई है वो अब हिंदी मीडियम में भी होगी, हिंदी भाषा में भी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत की पहली इलेक्ट्रिक वातानुकूलित डबल डेकर बस का उद्घाटन किस शहर ने किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई। दोस्तों याद रखिए, मुंबई एक ऐसा पहला शहर है जहां पर शुरू किया गया है पहला इलेक्ट्रिक वातानुकूलित double decker bus. Next question है हमारा, 5G उपयोग मामलों की जमीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए विदिशा। विदिशा मध्य प्रदेश। दोस्तों 5G के बारे में ध्यान में रखना होगा आप लोगों को। 5G तकनीक क्या है? पांचवी पीढ़ी के मोबाइल नेटवर्क को 5G कहा जाता है। 5G network millimetre wave spectrum 30 से 300 गीगाहर्ट्ज में काम करेगा, जो बहुत तेज गति से भारी मात्रा में डेटा भेज सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर में मेगा मॉल परियोजना शुरू करने वाली पहली विदेशी कंपनी कौन सी बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी एमआर। और ये कहाँ की कंपनी है, कौन से देश की कंपनी है? यूएई की। एमआर ने मेगा मॉल परियोजना की शुरुआत की है और कहाँ की है? जम्मू कश्मीर में। याद रखिए दोस्तों, एमआर समूह कुल 500 करोड़ का निवेश करेगा, जिसमें मेगा मॉल के लिए 250 करोड़ और जम्मू और श्रीनगर में आईटी टावर स्थापित करेगा। यह मेगा मॉल जम्मू कश्मीर में पहला महत्वपूर्ण प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है। अगले सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण कहाँ किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बेंगलुरु। दोस्तों, देश में पहली बार मेथनॉल से बस चल रही है और कहाँ? बेंगलुरु में। और इसका अनावरण किसने किया है? केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने। ध्यान में रखने बात, रखने वाली बात यह है, मेथनॉल का उत्पादन कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन की प्रतिक्रिया के माध्यम से किया जा सकता है, जिसे सिनगैस के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन सी केरल। दोस्तों, केरल में लॉन्च किया गया है रोबोट हाथी और ये किस काम आएगा? मंदिर में होने वाले अनुष्ठानों के लिए। ध्यान में रखना है, केरल के त्रिशूर जिले में स्थित इरिंजात पिल्ली श्री कृष्ण मंदिर अनुष्ठान के लिए यांत्रिक आजीवन हाथी का उपयोग करने वाला देश का पहला मंदिर बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीवेज को साफ करने के लिए बांदीकुट नामक रोबोटिक स्कैवेंजर का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? सही आंसर है option C Kerala. Next question की ओर बढ़ते हैं हम। किस राज्य सरकार ने 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य रखा? सही आंसर है ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश की सरकार ने लक्ष्य रखा है कि 2025 तक हिमाचल प्रदेश बन जाएगा भारत का पहला हरित राज्य। हिमाचल प्रदेश सरकार सौर ऊर्जा संयंत्रों में निवेश करेगी। वर्ष 2023-24 के दौरान प्रदेश में 500 मेगावाट की सौर परियोजनाएं स्थापित की जाएंगी। 200 मेगावाट क्षमता की परियोजनाएं हिमाचल प्रदेश ऊर्जा निगम लिमिटेड की ओर से स्थापित की जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुखोई लड़ाकू विमान 30 एम के आई उड़ाने वाली भारत की पहली महिला पायलट कौन बनी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अवनी चतुर्वेदी। दोस्तों, अवनी चतुर्वेदी बनी है भारत की पहली महिला पायलट जिसने सुखोई लड़ाकू विमान 30 एम के आई को उड़ाया है।
दोस्तों, अवनी चतुर्वेदी मध्य प्रदेश के शहडोल जिले की रहने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अपनी जेलों को मानवीकृत करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों, मानवीकृत करेगा मतलब जेल के कैदियों के साथ मानव जैसा बर्ताव करेगा, अच्छे से बर्ताव करेगा। कुछ पॉइंट्स ध्यान में रखिए। अरुणाचल प्रदेश कैदियों के प्रति व्यवहार में सामाजिक और प्रशासनिक बदलाव के लिए अपनी जेलों का मानवीकरण करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। दोस्तों, तमिलनाडु एक ऐसा राज्य बन गया है जिसने मिशन की शुरुआत की है, अपना जलवायु परिवर्तन मिशन। तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन को जिला स्तर पर लागू करेगा और वो इस मिशन को कार्यान्वित करेगा जलवायु अधिकारियों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। आम जनता के लिए भारत का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ खुला है? और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी महू में। महू कहाँ स्थित है दोस्तों? मध्य प्रदेश में। दोस्तों ध्यान में रखिए कुछ बातों को। इस म्यूजियम में इन्फेंट्री के सत्रह से लेकर 2020 तक के गौरवशाली इतिहास, शौर्य और वीर सैनिकों के बलिदान को थ्री डी प्रिंटर और हाथों से बने इंसान की तरह हूबहू दिखने वाले स्टैचू, मूरल्स और फोटो गैलरी में संजोया गया है। बढ़ते हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत का पहला बौद्ध विश्वविद्यालय धम्मदीपा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय DDIBU कहाँ बनाया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी त्रिपुरा में। दोस्तों त्रिपुरा में बनाया जाएगा भारत का पहला बौद्ध विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली pocket size swipe machine Micropay किस बैंक ने लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एक्सिस बैंक ने। दोस्तों एक्सिस बैंक ने लॉन्च किया है माइक्रोपे और ये क्या है? भारत का पहला पॉकेट साइज स्वाइप मशीन। दोस्तों याद रखिए, यह एक व्यापारी के स्मार्टफोन को point of sale POS terminal में बदल देता है, जिससे ग्राहकों के लिए डिजिटल भुगतान आसान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित भारत का पहला टेलीकॉम नेटवर्क लिंक कहाँ शुरू किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली में।
आपको ये ध्यान में रखना है कि क्वांटम कंप्यूटर भौतिक विज्ञान के क्वांटम सिद्धांत पर कार्य करने वाला कंप्यूटर होता है, जो क्वांटम सिद्धांतों की सहायता से सिस्टम को अत्यधिक तेज कार्य गति प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बैंक ने भारत की पहली आधार सक्षम भुगतान प्रणाली AEPS के लिए चेहरा प्रमाणीकरण लाने की घोषणा की है? सही आंसर है option B, Airtel payments bank ने। दोस्तों, एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने चेहरा प्रमाणीकरण तकनीक लाने की घोषणा की है। आपको ध्यान में रखना है, ये नई सुविधा एयरटेल के पाँच लाख बैंकिंग बिंदुओं पर उपलब्ध होगी और आधार आधारित लेन देन की पहुंच और सुरक्षा को बढ़ाएगी। चेहरा प्रमाणीकरण क्या होता है दोस्तों? किसी व्यक्ति के चेहरे का उपयोग करके उसकी पहचान करना और पुष्टि करने का एक तरीका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए, हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश भारत का एक ऐसा पहला राज्य बना है जो अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस तैयार कर रहा है। इस डेटाबेस की मदद से राज्य के निवासियों को अपने सगे संबंधियों की तलाश में काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही इस डेटाबेस की मदद से अज्ञात शवों की पहचान करना अब आसान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उत्तराखंड। दोस्तों, उत्तराखंड भारत का एक ऐसा पहला राज्य बन गया है जो बीमा योजना की शुरुआत करेगा। किनके लिए? रेशम उत्पादकों के लिए। उत्तराखंड भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने रेशम उत्पादकों के लिए जलवायु परिवर्तन और अन्य खतरों के प्रभावों से बचाने के लिए एक बीमा योजना की शुरुआत की है। अगले सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। लिकोरिस, जिसे मुलेठी भी कहा जाता है, की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश भारत का एक ऐसा पहला राज्य बन गया है जो लिकोरिस की खेती करता है। वर्तमान में मुलेठी का भारत में बड़े पैमाने पर अफगानिस्तान, नेपाल और चीन जैसे देशों से आयात किया जाता है। मुलेठी का उपयोग किया जा, क्यों किया जाता है? मुलेठी का उपयोग किया जाता है हर्बल दवाओं में, प्राकृतिक स्वीटनर के रूप में और कैंडी और तंबाकू में फ्लेवर लाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो कब तक शुरू की जाएगी? सही आंसर है ऑप्शन बी, दिसंबर 2023। दोस्तों, दिसंबर 2023 से शुरू हो जाएगा भारत का पहला हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो।
पहला हाइड्रोजन ट्रेन कालका शिमला सर्किट पर चलेगा। इस ट्रेन का परीक्षण हरियाणा के सोनीपत जींद खंड पर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ खुला है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गुलमर्ग। दोस्तों गुलमर्ग कहाँ है? जम्मू कश्मीर का एक बहुत ही प्रसिद्ध पर्यटन स्थल और यहाँ पर खुला है ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट। आप कभी यहाँ जाएं तो ज़रूर यहाँ विजिट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल तरीके को पूरी तरह से अपनाने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। दोस्तों जम्मू कश्मीर एक ऐसा पहला केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है जिसने डिजिटलाइजेशन को पूरी तरीके से अपना लिया है। इसका उद्देश्य क्या है? सभी सेवाओं को ऑनलाइन करने का मुख्य उद्देश्य लोगों को लाइन टू ऑनलाइन करना है, जिसके तहत नागरिक सरकारी ऑफिस जाए बिना सरकारी सेवाओं का लाभ डिजिटली उठा सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम। पूर्ण डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केरल। दोस्तों केरल अब बन चुका है फुल डिजिटल बैंकिंग। ध्यान में रखिए, राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति एसएलबीसी के अनुसार केरल राज्य में अब तीन दशमलव सात छः करोड़ बैंक खातों में कम से कम एक प्रोडक्ट डिजिटल के रूप में उपलब्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली व्यवहारिक लैब की स्थापना कहाँ की जाएगी? सही आंसर है ऑप्शन ए जयपुर, राजस्थान में। दोस्तों जयपुर में स्थापित की जाएगी भारत की पहली व्यवहारिक लैब। अब ध्यान में रखिए, इस प्रयोगशाला के माध्यम से विभिन्न महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में प्रायोगिक अध्ययन के क्षेत्र में प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने फैसलों को क्षेत्रीय भाषा मलयालम में प्रकाशित करने वाला भारत का पहला हाईकोर्ट कौन सा बना है? करेक्ट आंसर है option B Kerala high court. दोस्तों आपको पता ही होगा कि केरल का जो लैंग्वेज है वो क्या है, मलयालम। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से सुने और समझे होंगे। अब दो क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये एक टेस्ट है छोटा सा, सिर्फ दो क्वेश्चन का। पहला क्वेश्चन क्या है, भारत की पहली नदी के नीचे सड़क सुरंग किस शहर में बनाई जाएगी? इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए। और दूसरा क्वेश्चन क्या है आप लोगों के लिए, भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? इसका आंसर कमेंट में दीजिए। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से याद दिलाती हूँ कि हमारी eBook की वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है। 2022-2023 के Current Affairs और सभी सब्जेक्ट का पेड पीडीएफ आपको यहाँ मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं वो कमेंट में बताना ना भूलें। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।